प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष बृजलाल खाबरी हमारे साथ हैं। सर, आज आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, सरकार पर हमला किया है ओबीसी आरक्षण को लेकर, कितना बड़ा मुद्दा बन गया है?
बेशक मुद्दा बहुत बड़ा है। प्रदेश और देश की जो आबादी है पिछड़ों की, वो बावन फ़ीसदी है उत्तर प्रदेश में, और उनका जो आरक्षण है वो सत्ताईस फ़ीसदी है। और उनके जो आरक्षण जो है उसको ख़त्म करके चुनाव कराने की जो सरकार की मंशा है वो गलत है। वो तो माननीय हाई कोर्ट ने सरकार को कटघरे में खड़ा कर दिया है कि बिना इनके ट्रिपल टेस्ट और बिना इनके आयोग के बनाए, बिना इनको चिन्हित किए आरक्षण के बिना चुनाव नहीं हो सकते हैं और चुनाव आपको समय पे कराना है। दोनों चीज़ें कर दी हैं, एक तरफ तो समय भी है, दूसरे तरफ इनके अधिकारों को भी बताया कि इनके अधिकार ख़त्म ना हो। अब सरकार फंस गई है। सरकार वैसे भी चाहती थी कि अभी चुनाव ना कराने पड़े, इसलिए अधिसूचना जारी समय इसलिए की है कि समय आ गया था चुनाव का। इधर अधिसूचना जारी होती है, उधर कोई ना कोई उनका आदमी जा कर के पीआईएल के माध्यम से हाई कोर्ट पहुंच जाता है।
आप गंभीर बात कर रहे हैं, सरकार पर आरोप लगा रहे हैं कि सरकार ने अधिसूचना जारी की और पीआईएल भी करवाई।
हाँ, पीआईएल भी कराई है। पीआईएल एक नहीं हुई है, सैकड़ों की संख्या में हुई है। सबका लब्बो लबाब निकला। सुप्रीम हाई कोर्ट ने यह कह दिया कि ये बिना इनके रैपिड सर्वे कराए, बिना इनके आयोग बनाए आप इनका रिजर्वेशन जो दिया है ये त्रुटिपूर्ण है, दोबारा इसको करिए। और यही सरकार चाहती थी कि हमें समय मिल जाए। तो समय क्यों चाहती थी? क्योंकि जितने भी इनके जो सौ स्मार्ट सिटी बनाने की तैयारी थी, जो बड़े-बड़े कस्बे हैं, वो सारी की सारी सड़कें टूटी पड़ी हैं। क्यों टूटी पड़ी हैं? कहीं पानी की लाइन डली नहीं है, समय के पहले जो काम होने चाहिए थे वो पूरे नहीं हुए हैं। अगर ये बीच में जाएंगे इस चुनाव में तो जनता इनको जवाब देगी, इससे भी डरे हुए हैं, इसलिए ये समय चाहते थे। लेकिन समय जो ले रहे हैं वो भी एक तरीके से अधिकारों का हनन है। चुनाव की एक प्रक्रिया है और एक समय होता है। समय के पहले सरकारों को तैयार होना पड़ता है कि हमें अगला चुनाव किसका कराना है। आज चुनाव कराने की तैयारी की और कल कोर्ट ने उसको इस तरीके का आदेश दे दिया कि सरकार फंस गई है। अब सरकार को एक रास्ता निकल निकाल रही है कि हम शेड्यूल कास्ट का आरक्षण देते हुए, बैकवर्ड को ख़त्म करते हुए और चुनाव करा दें। ये सरासर गलत है। इसके लिए कांग्रेस
बैकवर्ड तो सबसे बड़ा वोट बैंक है, सरकार भी नहीं चाहेगी कि ये उसके हाथ से निकले।
नहीं, वोट बैंक के तो वो जानता है, सरकार जानती है कि हमारे पास जो बैकवर्ड का वोट बैंक है, लेकिन इसके बाद भी आने वाले टाइम में वो इसमें फंस गए कि हम बैकवर्ड का रिजर्वेशन ख़त्म करेंगे तो ये सामान्य के हिस्से में जाएगा। सामान्य भी इस समय काफ़ी नाराज़ है सरकार से, उसे मनाने के लिए ये सब खेल खेले जा रहे हैं।
लास्ट में हम यही कहेंगे कि सरकार ने जिस तरीके का पैंतरेबाजी की है, ये पिछड़ों के हक में नहीं है और ये अगर चुनाव कराते हैं बिना पिछड़ों को हक दिए, कांग्रेस उसके खिलाफ है।
सरकार ने तमाम प्रयास किए, ओबीसी सम्मेलन किए, पसमानदा सम्मेलन किए, मुसलमानों को रिझाने के लिए, सामान्य भी नाराज हैं, यानी सब सरकार से नाराज हैं।
सरकार के पक्ष में है कौन? बेरोजगार है नहीं, महंगाई की मार खाने वाला इनके पक्ष में नहीं, जिनके ब्लैक मनी के नाम पर घर में रखे पैसे माँ बहनों के निकाल के बैंक में डलवा दिए, वो इनके पक्ष में नहीं। स्टूडेंट हमेशा आंदोलित रहता है, वो इनके पक्ष में नहीं। किसान इनके पक्ष में नहीं। पक्ष में कौन है? आज जो हालात है सरकारों की, सरकार के नुमाइंदे या मंत्री जिलों में जाते हैं तो कितनी कितनी खरी खोटी सुनना पड़ रही है, तो वो ही जानते हैं।
अच्छा, अब निकाय चुनाव आगे टल गया जैसी संभावना जताई जा रही है, अब क्या परिदृश्य बनेगा?
अब तो सरकार चाहेगी वैसे ही परिदृश्य बनेगा। विपक्ष का काम है आपको समय समय पर जगाते रहने का। सरकार को जगा रहे हैं, कांग्रेस भी हो चाहे दूसरे दल हो, सबने इनके इस निर्णय का विरोध किया है। तो विरोध का मतलब है सरकार को जगाने का। सरकार को जगा रहे हैं, अगर जग जाती है तो ठीक है, नहीं जग जाती तो जो उनका निर्णय होगा उसको देख करके निर्णय लिए जाएंगे।
कांग्रेस की क्या रणनीति रहेगी अब?
कांग्रेस तो पिछड़ों के साथ खड़ी है, अगर उनके हक नहीं मिलते हैं तो हमारी लड़ाई जारी है।
राहुल गांधी जी आ रहे हैं तीन जनवरी को उत्तर प्रदेश,
हाँ बिल्कुल आ रहे हैं, पूरी तैयारी है।
क्या तैयार?
जहाँ से उनको उत्तर प्रदेश में स्वागत करना है वहाँ पूरी तैयारी है।
कौन कौन आ रहा है? मायावती, अखिलेश,
ये किसी व्यक्ति के नाम पे नहीं है, लेकिन पार्टी के लोग आ रहे हैं सब।
निमंत्रण भेजा है?
हाँ, सबको निमंत्रण भेजा है।
वो तो कह रहे हैं कोई निमंत्रण मिला।
अब वो कह रहे हैं वो उनका विषय है, आना नहीं चाह रहे होंगे इसलिए बोल रहे होंगे, वैसे निमंत्रण गया है। श्याम सुंदर यादव जी जो अमुक पार्टी के सांसद हैं, उन्होंने खुल के कहा कि मेरे पास निमंत्रण आया है राहुल जी का, मैं तो उनके यात्रा में जाऊंगा। तो अब क्या कहें, उन्हें पार्टी कहेंगे या व्यक्ति कहेंगे? पार्टी कहेंगे ना, तो पार्टियों के पास सबके पास खबर है। जो नहीं आ पा रहे वो उनकी अलग व्यथाएं हैं, कहाँ कमज़ोर हैं कहाँ मजबूत हैं वो अलग विषय है। लेकिन हमने जो निमंत्रण दिया है, आदरणीय राहुल जी ने जो निमंत्रण दिया है, वो इसलिए दिया है कि आप लोग भी देश को बचाने में मेरे साथ चलो।
आखिरी सवाल, इमरान प्रतापगढ़ी ने एक सार्वजनिक मंच से एक शेर पढ़ा है, उसमें कहा है कि कभी जब भेड़ियों का झुंड तुमको घेर ही ले तो अगर मरना पड़े तो चार छह को मार कर मरना। भाजपा इसका बड़ा तीखा विरोध कर रही है। हेमंत बिस्वा जो असम के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने ट्वीट करके कायदे से क्लास ली।
देखिए, ये शायर हैं और जब शायरी करते हैं तो उनके तमाम अर्थ निकलते हैं। अब कौन व्यक्ति उस शायरी का क्या अर्थ निकाल रहा है ये उसका विषय है, उसकी सोच है, उसका मन है। लेकिन शायर जो बोलता है तो शायरी का अर्थ उसी को मालूम होता है। सामने वाले कितने अर्थ लगाते हैं, सही लगा रहे हैं, गलत लगा रहे हैं, वो उनका विषय है। लेकिन शायर ने अपनी शायरी के माध्यम से अपनी बात कह दी है, अब अर्थ लगाने के काम है सो आप लगाते रहिए।
बहुत शुक्रिया। Brijlal Khabri जी हमारे साथ थे और उनका कहना है कि ओबीसी आरक्षण के मुद्दे पर सरकार ने गड़बड़ की है और ओबीसी के साथ में खड़े हैं। जहां तक प्रतापगढ़ी के ट्वीट का सवाल है, उनके शेर का सवाल है, उन्होंने कहा कि वो शायर हैं और अपने अंदाज में जो उन्होंने कहा है उसका गलत अर्थ नहीं निकालना चाहिए। कैमरा सहयोगी राजू के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, Lucknow.